हेलो गाइस, technical knight में आपका स्वागत है। आज की जो अपडेट है वो NIOT यानी कि national institute of ocean technology, जो कि ministry of earth science government of India के अंतर्गत आता है। इसमें technician scientific assistant की रिक्रूटमेंट निकल के आई हुई, जिसमें कि आईटीआई डिप्लोमा वाले अप्लाई कर पाएंगे। तो इस वीडियो में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे क्या होगी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या सिलेक्शन प्रोसेस, एग्जामिनेशन सेंटर्स क्या रखे गए हैं। तो जो भी करना चैनल पर नए चैनल सबसे जरूर कर दें, क्योंकि इस चैनल पर आपको टेक्निकल जॉब से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। जैसे नीचे स्क्रॉल करते हैं आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले नंबर पर देखने को मिलता है NIOT advertisement number. Download advertisement पर क्लिक करके फुल नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं। Interested candidate apply application form पर क्लिक करके क्लिक here पर अप्लाई करके अप्लाई कर पाएंगे। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लास्ट डेट इसकी 11 मार्च 2024 रखी गई है। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने वहाँ पर क्लिक करके पीडीएफ डाउनलोड कर लिया। ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी मिल जाएगी। देखिए, सबसे पहले जो आपकी पोस्ट है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस होने वाली, यानी कि परमानेंट जॉब है आपकी। Technician ग्रेड ए में electronics, instrumentation, welder, mechanical, fitter mechanical की रिक्रूटमेंट रखी गई है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस है। पे लेवल आपका 2 रहेगा, जो कि उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये बेसिक रहेगा। टोटल 5 ही सीटें रखी गई, जिसमें यूआर की 3, ओबीसी की 1, ईडब्ल्यूएस की 1 और एक पोस्ट अर्न मार्क है एक्स सर्विसमैन पर्सनल के लिए। Scientific assistant ग्रेड ए में mechanical, electrical, electronics, communication, life science वाले अप्लाई कर पाएंगे। पे लेवल आपका रहेगा 6 का, लेवल 6, पैंतीस हज़ार चार सौ बेसिक होगा। 5 पोस्ट रखी गई है, यूआर की 3, ओबीसी की 1, ईडब्ल्यूएस की 1। Scientific assistant grade B slash technical officer में मैकेनिकल, Electrical, इलेक्ट्रॉनिक्स, कम्युनिकेशन वाले अप्लाई कर पाएंगे। इसमें पे लेवल 7 रहेगा, चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये बेसिक रहेगा। 3 सीटें रखी गई हैं जो कि यूआर की ही हो जाएंगी। अब ये देख लेते हैं किस ब्रांच में कितनी सीटें आपको देखने को मिलती हैं। देखिए, technician ग्रेड इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन में 2 सीटें हैं जो कि यूआर की हो जाएगी। एज लिमिट मैक्सिमम 25 साल रखी गई है। इसमें एज रिलैक्सेशन में मिल जाएगा एससी एसटी को 5 साल का, ओबीसी को 3 साल का। क्वालिफिकेशन के बारे में बात करते हैं, टेंथ क्लास करके रखे हैं, secondary matric of a recognise board and ITI course करके रखे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स से, इंस्ट्रूमेंटेशन से, अप्रूव्ड बाई एनसीवीटी और इक्विवेलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट, और basic knowledge of computer है, अप्लाई कर पाएंगे। एक्सपीरियंस डिजायरेबल में, यानी कि अगर आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस है तो भी अप्लाई कर पाएंगे, नहीं है तो भी अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि इसेंशियल क्वालिफिकेशन आपका टेंथ प्लस आईटीआई है। उसी के नीचे आप देख सकते हैं जॉब रिक्वायरमेंट क्या होगी, क्या क्या चीज़ें करनी होगी, पे स्केल जैसे हमने आपको बता दिया। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करते हैं, थ्रू ट्रेड या फिर written test and skill test के आधार पर होगा। वीडियो के अंत में आपको बताएंगे आपका रिटन टेस्ट, स्किल टेस्ट कहाँ पर होगा, यानी कि एग्जामिनेशन सेंटर वगैरह क्या रखे जाएंगे। Technician ग्रेड ए वेल्डर में एक सीट मिल जाएगी आपको यूआर की, एज लिमिट मैक्सिमम 25 ईयर्स रखी गई। इसेंशियल क्वालिफिकेशन में आईटीआई रिक्वायर्ड है रेस्पेक्टिव डिसिप्लिन से। इसी प्रकार एक्सपीरियंस जो है आपका डिजायरेबल में है, ये सारी पोस्ट में आप फ्रेशर वाले अप्लाई कर पाइएगा। Technician ग्रेड ए मैकेनिकल में एक सीट देखने को मिल जाएगी जो कि ईडब्ल्यूएस की ही रखी गई है। यूआर, ओबीसी, एससी, एसटी वाले अप्लाई नहीं कर पाइएगा इस पोस्ट में। मैक्सिमम एलिमेंट 25 साल रखी गई है। टेंथ के साथ आपने, आपने आईटीआई करके रखा है मैकेनिकल से अप्लाई कर पाइएगा।
इसी क्रम में देखते हैं technician grade A fitter mechanic में एक सीट रखी गई जो कि ओबीसी की हो जाएगी। मैक्सिमम एज लिमिट पच्चीस साल रखी गई है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन में टेंथ के बाद आपने आईटीआई करके रखा है, फिटर मैकेनिकल ट्रेड से अप्लाई कर पाइएगा। पे स्केल लेवल टू का हो जाएगा उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये basic through mode written test and skill test के आधार पर हो जाएगा। Technician की पोस्ट के सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। स्किल टेस्ट होगा जो कि practical test and will be qualify in nature, यानी कि स्किल टेस्ट आपका क्वालिफाई नेचर होगा। Candidate has to qualify the skill test by securing the minimum cut off marks fixed by selection committee. Selection commission के द्वारा आपके मिनिमम कट ऑफ मार्क्स रखे जाएंगे, उसको आपको क्वालिफाई करना होगा केवल, इसमें कोई भी मार्क्स नहीं मिलेंगे, ना ही इसके आधार पर सिलेक्शन होगा। The final selection of the candidate will be based on the candidate's performance in the written test या फिर ट्रेड टेस्ट, जो भी वहाँ पे सबसे पहले होगा रिटन टेस्ट या फिर trade test. No corresponding will be entertained with candidate who are not called for written test या फिर सिलेक्टेड फॉर अपॉइंटमेंट। देखिए, both the written test and skill test will be conducted at NIOT जो कि चेन्नई में है, which may be on the same day और कंसिक्वेंट डे, यानी कि दो जो रिटन टेस्ट है स्किल टेस्ट है सेम डे हो सकती है या फिर एक दिन छोड़ के दूसरे दिन हो सकती है। The date of examination will be publish in the website. जैसे ही एग्जामिनेशन डेट आएगी हम आपको टेलीग्राम के माध्यम से सूचित भी कर देंगे। इसी क्रम में आप देख लेते हैं scientific assistant मैकेनिकल में टोटल दो सीटें देखने को मिल जाएगी जो कि यूआर की एक, ईडब्ल्यूएस की एक रखी गई है। मैकेनिकल में एज लिमिट मैक्सिमम अट्ठाईस साल रखी गई है, twenty eight year. Applicable age relaxation for personal with disability and ex serviceman candidate as per order issue by central government के अनुसार। क्वालिफिकेशन के बारे में बात करते हैं तो थ्री ईयर का Diploma in mechanical engineering से सिक्सटी परसेंट मार्क्स या फिर इट्स इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन करके रखें, अप्लाई कर पाइएगा। Basic knowledge of computer required है यहाँ पे। एक्सपीरियंस में दो साल का एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो अप्लाई कर पाएंगे, और नहीं भी है तो भी अप्लाई कर पाएंगे, नहीं फ्रेशर वाले अप्लाई कर पाएंगे, और दो साल का एक्सपीरियंस है तो बहुत अच्छी बात है। पे स्केल के बारे में हमने आपको बता दिया, पैंतीस हज़ार चार सौ बेसिक हो जाएगा। Selection process through written test and skill test, पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद skill test. Final selection written test के बेस पर होगा, स्किल टेस्ट क्वालिफाइंग नेचर रखा गया है। इसी क्रम में देखते हैं scientific assistant Electrical की केवल एक ही सीट देखने को मिली जो कि यूआर की है। मैक्सिमम एज लिमिट अट्ठाईस साल रखी गई है। थ्री ईयर का Diploma Electrical engineering से सिक्सटी परसेंट मार्क्स करके रखें या फिर इसके इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन करके रखें, अप्लाई कर पाइएगा। अब देखते हैं scientific assistant ग्रेड ए में ओबीसी की एक सीट रखी गई इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए। मैक्सिमम एज लिमिट अट्ठाईस साल रखी गई। थ्री ईयर का डिप्लोमा करके रखें इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन से या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन से या फिर टेली कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग से या फिर इसकी इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन है, अप्लाई कर पाइएगा। बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर सभी में रिक्वायर्ड है। Scientific assistant लाइफ साइंस में अट्ठाईस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई। फर्स्ट क्लास का बीएससी डिग्री इन जूलॉजिकल से करके रखें, अप्लाई कर पाइएगा, या फिर डिजायरेबल में एमएससी डिग्री इन जूलॉजी भी अप्लाई कर पाएंगे।
अब देखते हैं scientific assistant ग्रेड बी जो कि टेक्निकल ऑफिसर के समकक्ष है। इसमें एक सीट रखी गई यूआर की, मैक्सिमम एज लिमिट पैंतीस साल देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर इसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपका Diploma in mechanical engineering वाले अप्लाई कर पाएंगे या फिर इसके इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन भी है अप्लाई कर पाइएगा। इसमें एक्सपीरियंस तीन साल का रखा गया जो कि डिजायरेबल में रखा गया है, यानी फ्रेशर वाले भी अप्लाई कर पाइएगा। पे स्केल काफ़ी अच्छा पेमेंट चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये बेसिक देखने को मिल जाएगा, लगभग आपको साठ से पैंसठ हज़ार सैलरी मिल जाएगी। इसका भी selection process written test and skill test के बेस पर होगा। टेक्निकल ऑफिसर Electrical की एक सीट हो जाएगी यूआर की, मैक्सिमम एज लिमिट पैंतीस साल रखी गई, थ्री ईयर का डिप्लोमा करके रखें Electrical इंजीनियर से या फिर इसकी इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन भी रखें, अप्लाई कर पाइएगा। Technical officer ECE electronics and communication में पैंतीस साल एज लिमिट रखी गई है, यूआर की एक सीट हो जाएगी यहाँ पर। थ्री ईयर का डिप्लोमा करके रखें कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग से या फिर इसकी इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन है, अप्लाई कर पाइएगा। यहाँ पर एक्सपीरियंस डिजायरेबल में रखा गया है, तो जो भी करंट एक्सपीरियंस लिए हुए हैं वो देख लीजिएगा कि किस फील्ड में आपका एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। यहाँ पर जो भी आपका रिटन टेस्ट होगा या फिर स्किल टेस्ट होगा, यहाँ पर शॉर्ट लिस्टिंग रखी गई है। The prescribe essential qualification are minimum required and the mere possible same does not entitle candidate to be called for written test या फिर skill test. If the number of application receive in corresponding to advertisement number large, it will not be possible to call candidates for written test या फिर skill test. NIOT may restrict the number of candidate to be called for written test या फिर skill test to be reasonable limit through short listing process by adopting one or more suitable criteria. यानी कि अगर यानी कि यहाँ पे जो आपका रिटन टेस्ट होगा वो वन रेशियो फिफ्टी की रेशियो में एग्जामिनेशन होगा आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिजायरेबल एक्सपीरियंस के आधार पर। जैसे कि हमने आईटीआई की पोस्ट में बताए थे, तो आपका भी यही सिलेक्शन प्रोसेस वही चीज़ रखा गया है जो कि आपको एनआईटी चेन्नई में देने को मिल जाएंगे। जो भी आपकी कॉल लेटर है, टेस्ट है, will be communicated through the registered email, यानी कि जो भी आप मेल फिलअप करें वो करेक्ट मेल फिलअप करें। लास्ट डेट इसकी ग्यारह तीन दो हज़ार चौबीस रखी गई। अप्लाई करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देख लेते हैं आपको अप्लाई कैसे करना होगा। सबसे पहले हम एप्लीकेशन फॉर्म के नीचे क्लिक here पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। जो भी न्यू कैंडिडेट है, कभी अप्लाई नहीं किए या फिर कभी रजिस्ट्रेशन नहीं किए NIOT की वेबसाइट पे, तो सिंपली आपको सबसे पहले साइन अप करना होगा। साइन इन नहीं, साइन अप। साइन अप पर क्लिक कर देते हैं। साइन अप पर क्लिक करने के बाद आपको कैंडिडेट टाइटल, जो भी आप टाइटल लगाते हो यहाँ पर देख लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे देखने को आपको मिल जाएगा डॉक्टर, मिस्टर, मिसेज, मिस, तो देख लीजिएगा। उसके बाद आपको फर्स्ट नेम डालना है, जो भी आपका फर्स्ट नेम हो, मिडिल नेम अगर आपके पास हो तो मिडिल नेम, उसके बाद last name, email ID, password आपको सेट करना है। जो भी मान लीजिए आपका नाम अगर है रवि, तो आप ऐसा बना सकते हैं R A V I at the rate one two three, क्योंकि देखिए password must be combination of alphabet and number with not less than six character, यानी कि कम से कम सिक्स कैरेक्टर होना चाहिए and should have one special character, यानी कि एट द रेट हो गया स्पेशल कैरेक्टर, वन टू थ्री में से कोई भी डिजिट चूज आपने कर लिया तो ये आपका डिजिट हो गया। तो इस प्रकार आप अपना पासवर्ड क्रिएट करके यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद सिंपली आपको लॉगिन करना होगा।
जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा सिंपली आपको अपना मेल आईडी जो भी आपने फिलअप किया होगा, पासवर्ड जो आपने बनाया होगा वो पासवर्ड फिल करके इंटर कैप्चा, जैसे आपको कैप्चा शो हो रहा है H two T zero eight R, उसके बाद कैप्चा फिल करके साइन इन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप साइड फिल करेंगे तो सिंपली आपको यहाँ पे सिलेक्ट एडवर्टीजमेंट पर क्लिक करेंगे तो आपको केवल एक ही एडवर्टीजमेंट देखने को मिलेगा जो कि N I O T E and P regular basis, तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे। सिलेक्ट कर लेते हैं हम इसको। जैसे आप सिलेक्ट करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन हो गया। उसके बाद कैंडिडेट एप्लीकेशन फॉर्म, फिर कैंडिडेट डैशबोर्ड, इस प्रकार आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर लेना है। यहाँ पर सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, सारी चीज़ें आपको अच्छे से रीड करके यहाँ पर फिल कर लेना है। जैसे आपको फिल करने के बाद यहाँ पर आपको लास्ट में देखने को मिल जाए सबमिट बटन पर कैप्चर फिल करके सबमिट करके अप्लाई कर दीजिएगा। सो गाइस, अपडेट देनी थी, वीडियो पसंद आने पर वीडियो लाइक करें, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।